तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात कर रहे हैं आपके साथ फाइनेंशियल फॉर्मूले की। जी हाँ, फाइनेंशियल फॉर्मूला क्या होता है, फाइनेंशियल फॉर्मूला, चलिए इसके बारे में हम जानते हैं। अब यहाँ पे एक चीज जानते हैं कि मैंने मान लीजिए प्रिंसिपल हमारे पास 50,000 है, लोन मान लीजिए हमारे पास अगर 3% है, या रेट माफ कीजिएगा, रेट इसको कहते हैं रेट, रेट अगर 3% है और टाइम हमारे पास मान लीजिए 5 साल। क्लियर है? तो अब यहाँ पे आप यहाँ पे आपका जो है ये चीज बतानी है कि मेरा अमाउंट कितना हुआ या EMI कितना हुआ। पहले EMI निकालना चाहते हैं। तो 50,000 का लोन है, 3% का इंटरेस्ट है। अब 3% तो मिलता नहीं है, लेकिन चलो मानना है तो कम ही मानेंगे ना। और 5 साल की टाइमिंग है, कितनी EMI हुआ, तो उसके लिए यहाँ लगाएंगे फॉर्मूला PMT। क्या लगाएंगे? PMT। PMT formula, जिसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, रेट को लेंगे डिवाइड बाय 12 और टाइम जो होगा मल्टीप्लाई बाय 12 होगा। और PV मतलब प्रेजेंट वैल्यू, तो प्रेजेंट वैल्यू हमारा क्या है, 50,000 है। तो ये देखिए आपके सामने आया, ठीक है, क्या आया है, 898। अब 898 मंथली आप जमा करते हैं तो आपका 50,000 का लोन 3 महीने में खत्म हो जाएगा। क्लियर है सर? आप बोलेंगे सर इसको वेरीफाई कैसे करें, तो चलिए यहाँ पे वेरीफाई करते हैं। 50,000 का हमारा प्रिंसिपल है और 3% ईयरली है। अब 3% के जगह पे मान लीजिए मैं यहाँ पे 7% कर देता हूँ, 7% ईयरली। हालांकि ऐसा कोई जरूरी नहीं, लेकिन मान लिया 7% डिवाइड बाय 12, ये हमारा मंथली इंटरेस्ट रेट हो गया। मैंने कि महीने के अंत में मुझे जो है 291 रुपीज का इंटरेस्ट लगेगा। मतलब मेरा प्रिंसिपल जो है हर महीने कितना हो जाएगा, 50,200 हर महीने, पहले महीने, हर महीने अलग अलग होता है। और 990 रुपया हमने वापस कर दिया, 990.06 हमने वापस कर दिया। तो अगले महीने कितना बचा प्रिंसिपल हमारा, तो ये हमारा इसमें से माइनस हो जाएगा। और फिर एक कैलकुलेशन चलेगा हर महीने, 5 साल का है तो 12 पचे 60, 60 मंथ तक चलेगा। अब 60 मंथ में देखिए यहाँ पे 51 60 जाना ना, 60वां महीना में देखिए कि हमारा बिल्कुल 990, कुछ पैसे का डिफरेंस होता है तो और कुछ ज़्यादा नहीं। देख रहे हैं सर, 990 रुपये 548 था और हमारा 990.6 का EMI cut गया और ख़त्म हो गया 60वें महीने। तो इस तरह से हम इसको वैलिडेट करते थे। जब फॉर्मूला और ट्रिक नहीं बना हुआ था तो हम लोग अपनी कैलकुलेशन इसी तरह से करते थे। और जैसे आप लोन का ब्रेकअप लीजिएगा तो ब्रेकअप में इसी तरह का कैलकुलेशन होता है, ध्यान रखिएगा। तो PMT formula आपकी EMI निकाल देता है, लेकिन मुझे EMI तो निकालनी है, लेकिन मेरा प्रिंसिपल नहीं है, मेरा फ्यूचर वैल्यू है कि मुझे फ्यूचर में 50,000 रुपये चाहिए। रेट जो हमारा है वो रेट हमारा वही 7% ईयरली है और टाइम जो है 5 साल। तो हमारी EMI कितनी होगी, हमारी EMI कितनी होगी? तो यहाँ भी हम PMT का ही फॉर्मूला लेंगे, जिसमें हम रेट को डिवाइड करेंगे 12 से, टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे ऑल्सो 12 से, और PV मतलब प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू हमारा नहीं है कुछ, क्योंकि हमें जो 50,000 मिलने वाले हैं ये फ्यूचर में मिलने वाले हैं। कब मिलने वाले हैं? फ्यूचर में। एंटर प्रेस कीजिए, एरा। अब बोलेंगे कि सर जब मैं लोन लिया तो 990 रुपये देने पड़े मंथली, और हम जब जमा कर रहे हैं same interest same time duration में तो 698 ही हो रहा है। तो यही तो फायदा होता है बैंक्स को। अगर सेम इंटरेस्ट रेट पे ही बैंक अगर पैसा वापस दे और वापस ले तो ये फर्क पड़ता है सर, क्योंकि ये 50,000 आपको बाद में मिलेंगे, वो 50,000 पहले दे चुका है। यहाँ पे आप देखेंगे अगर लोन स्लैब पे, तो यहाँ पे 50,000 का इंटरेस्ट चलना शुरू हो गया है, और इसी को अगर मैं डिपॉजिट में जमा करूँ तो मेरा 500-600 कुछ का इंटरेस्ट चलना शुरू होगा ना, इसलिए डिफरेंस आता है। Right sir. अब बात आती है कि मुझे मेरे पास EMI है कि मैं 2000 का महीना जमा करना चाहता हूँ मंथली। रेट मेरा वही 7% है और टाइम मेरा 5 साल।
और टाइम मेरा 5 साल है तो क्या होगा? तो इसके लिए लगाएंगे फॉर्मूला पीवी, मतलब प्रेजेंट नहीं, पीवी नहीं, future value, FV, future value. Future value में आप अपना रेट लेंगे और हम डिवाइड करते हैं 12 से, टाइम लेते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं से 12 से। और पीएमटी हमारा क्या है, पीएमटी हमारा ये 2000 रुपये है। तो 2000 मंथली जमा करते हैं तो 7 साल के सॉरी 7% से 5 सालों में आपका 1,43,185 रुपये मिलेंगे। लेकिन मैं बोलूँ कि नहीं, मेरे पास EMI नहीं है, मेरे पास प्रिंसिपल है, मैं 50,000 की FD करना चाहता हूँ। रेट है हमारा मान लीजिए FD का 6% और टाइम जो है हमारा 3 साल है, कितना आएगा? इसके लिए भी हम फ्यूचर वैल्यू FD का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हम रेट को डिवाइड करेंगे 12 से, टाइम मल्टीप्लाई करेंगे ऑल्सो 12 से, और पीवी प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, प्रेजेंट वैल्यू होगा हमारा 50, तो 59,000 रुपये आपको आएगा 6% से 3 साल अगर आप FD करते हैं तो।
ठीक है सर। तो आप यहाँ पे आप देखिए आरडी हमारे लिए बेनिफिट है, एएफडी बेनिफिट है। यहाँ पे अगर हमें 59,000 60,000 मान लेते हैं कि 60,000 रुपया चाहिए और हम दे रहे हैं 6% 3 सालों के लिए, तो कितनी EMI लगेगी? 1825, 1825 मतलब 1825 को 36 कैलकुलेट करें तो आप लोन हो गया, माफ कीजिए लोन में चला गया था मैं तो, यहाँ आते हैं कि मुझे 60,000 रुपये चाहिए फ्यूचर में, 6% का इंटरेस्ट रेट है, 3 साल का टाइम है, तो आप देखेंगे कि आपको देना पड़ रहा है 1525 रुपया, और 1525 को मल्टीप्लाई करता हूँ मैं 36 से, तो रिजल्ट आ रहा है 54,000। 4,000 का डिफरेंस है सर, 54,000। तो 50,000 एक बार दीजिएगा तो आपको मिल जाएगा 60,000, या फिर आप 1500-1500 का महीना दीजिएगा तो आपको टोटल 54,000 देने पड़ेंगे। राइट सर, क्लियर है सर?
हाँ जी।
ठीक है सर।
तो इस तरह की कैलकुलेशन को हम करते हैं। इसके अलावा आप फाइनेंशियल फॉर्मूला में देखेंगे तो बहुत सारे कैलकुलेशन मिलेंगे, पर प्रॉब्लम क्या है कि इसके बारे में आपको पहले से पता होगा तभी आप इसका यूज कर पाएंगे, समझ रहे ना। जैसे कि इसमें आप देखेंगे जो फॉर्मूला है वो है DDB, depreciate करता है। अब डिप्रिशिएट करने के लिए आपको पता होना चाहिए डिप्रिसिएशन होता क्या है। अब इसके लिए आपके पास इसकी फाइनेंस की बैकग्राउंड होनी चाहिए, तो आप अपने हिसाब से फाइनेंशियल फॉर्मूले में देख लीजिए कि डेफिनेशन से कि फॉर्मूला क्या करता है। अगर ये फॉर्मूला आपको सीखना है मुझे बताइए कि हम सिखा दें। तो यहाँ पे हम कैटेगरी वाइज फॉर्मूला को ख़त्म करते हैं।